मोहन का दुख पात्र मोहन बा उका दृष्ष एक मोहन के हाथ में पुजा की थाली, बा कुछ बुद बुदाती हुई, वे मंज के एक किनारे से दूसरे किनारे तक बाते करते हुए चलते जाते हैं मोहन, बा तुम्हें मंदे जाकर क्या मिलता है? बा, मिलता क्या भगवान के दर्शन? मन पवित्र होता है, तू अंदर चल कर तो देख कितनी शांती मिलती है? मोहन को ठोकर लगती है, वे समलता है बा, देखकर चल बेटा, अभी पुजा की थाली गिर जाती, तो मैं पुजा कैसे करती? मोहन, मैं गिर भी जाता, तो भी पुजा की थाली गिरने नहीं देता, रुकर, मा, क्या पुजा बेना थाली के नहीं हो सकती? बा, चड़कर, पुजा की थाली नहीं होगी, तो पुजा काहसे होगी? मोहन, मन से, बा, मैं भी राम का नाम मन से ही लेता था, और अंधेरे में उपर पहुँचाता था, मेरे पास थाली थोड़े ही होती थी, बिना मन लगाए पढ़ाई नहीं होती, तो पुजा पाठ कैसे हो सकता है? मास्र जी देखते हैं मन लगाकर काम किया या नहीं, तो भगवान जी नहीं देखते होंगे? बा, मंत्र जोर-जोर से पढ़ने लगी, मंदिर पास आते ही मोहन ठिट अग्या, बा, रुख क्यों ग्या रे, चल अंदर, दर्शन कर ले, मोहन, तुम हो आओ, मैं यहीं खड़ा हूँ, बा, रुखासी आवाज में, तुने बा की बात मानना छोड़ दिया क्या? मोहन, बा, तुम कहोगी तो मैं चला चलूँगा, पर मेरा मन नहीं करता, बदबु आती है, जगा-जगा गंदी की के धेर, बा, तुम सच बताओ, हम ऐसे घर में रह सकते हैं, फिर इस गंदगी में भगवान कैसे रहते होंगे? नहीं बा, भगवान वहां रही नहीं सकते। बा, रोज तु यही सब बेसिर पैर की बाते सोच-सोच कर लाता है, तेरे साथ कौन जख मारे? दर्श दो, उका और मोहन मज पर बैठे हैं, उका के पास ज़ाडू और पंजा रखे हैं। उका, मोहन बाबू, बाब बहुत अच्छी है, वे तुम्हें इतना प्यार करती है, तुम इनकी बात क्यों नहीं मानते? मोहन पहले तो तुम ये बताओ कि तुम मुझे मोहन बाबू क्यों कहते हो मैं तुमें उका कहता हूँ तुम मुझे मोहन कहो अब बताओ मैंने बाकी कौन सी बात नहीं मानी उका बात जिस काम को मना करती है तुम उसे क्यों करते हो मुहन उका बाह मेरी मा है मैं उनके बिना नहीं रह सकता फिर उनकी बात मैं कैसे टाल सकता हूँ उका नहीं भाईया तुम टालते हो दिवान साहब को पता चलेगा तो वे कितने नाराज होंगे तुम मुझे से कहते हो कि मैं तुम्हारा नाम लेकर पुकारूं, तुम्हारे साथ खेलूं, तुम्हारे साथ खाऊं, ये कैसे हो सकता है? तुम मुझे छूते हो? मुहन, तो? मुहन भाया, ये तुमारे लिए ही पाप नहीं, हमारे लिए भी है, हमें भी अपने धरम करम से हटाने का पाप तुम्हे लगेगा। मेरी बा कहती है कि हमारी परचाई से तुम लोगों का धरम बिकड़ जाता है। मेरी बा को दिवान की बा कह चुकी है कि उुका बहुत अच पर उसे देखकर मेरा मोहन पगला जाता है मा कह रही थी तू वहां मत जाया कर मोहन चुप रहता है एक बार उका की तरफ देखता है फिर उसका हाथ पकड़ लेता है वह चुड़ाता है मोहन उका मैं नहीं जानता कि मेरी बा ने तेरी बा से क्या कहा पर तू मेरा दोस्त है ब कुछ नहीं कहती, मेरे दोस्त तुम हो, तुम मेरे साथ मेरे घर आओगे। उका, तुम क्यों नहीं समझते, हम नीच हैं। मोहन, ये तुमसे किस ने कहा, नीच वे हैं जो प्यार को नहीं समझते। मैं बासे कह चुका हूँ, उका को छूने, उसके साथ खेलने में मैं पाप नहीं मानता, आदमी आदमी को छूने में कैसा पाप? उका, मोहन भया, तुम बा का दिल मत दुखाया करो, वे हमें बहुत प्यार करती है मोहन, गला भर आता है, नहीं भया, मैं ना मा का दिल दुखाना चाता हूँ, ना तुमारा, पर मैं कितना अभागा हूँ, कि मैं सब को दुख देने के अलावा कुछ नहीं कर पाता बा मंदित चलने को कहती है वहां की गंदगी में पाउँ पढ़ जाता है तो मा नहाने को नहीं कहती तुम्हें चु देता हूँ तो बाल्टी भर कर पानी डाले बिना घर में नहीं गुसने देती फिर दुखी होती है उन्हें ये भी गलत लगता है मुझे सब कुछ गलत लगता है रुक कर तुम भी मुझे गलत समझते हो उका मोहन को सांथवना देने के लिए उसकी तरफ बढ़ता है लेकिन ठिटक जाता है मोहन आगे बढ़कर उसे गले लगा लेता है